कि पहले तो मैं आप लोग को निया सब्सक्राइब देता हूं इतना गेजिदिंग पहला बार देखें बोदिंग बाद फ्रेंट्स जैसा कि हम सब जानते हैं कि साथ तारीको जो एक दुखरपूर्ण घटना घटी है इसमें पंजाब के दो मज़दुर मारे गए उस केस को उ प्रफिश्ट घंग से सॉल्व कर लिया है और उसमें जो आदिल मंजूर शिनिगर कहीं है जालतनागर का है जो इन्वहल था मेन एक्विट्स जिसने फाइड किया है जिसको पार्टी संक हैंडलर ने ऑनलाइन सोसल मीडिया ग्रूर्ण एक्किवेट किया मोटिवेट करके उसको शिनिगर पूलिश ने डियप्तार कर लिया है और वेपन एफेंस यह रिकवरी हो दिया है डिया जी सेंट्र कश्मी ने एक एसाइटिक गठित की है जो तप्रफिश्ट को प्रफिश घंग से किया जा रहा है इसमें मैं आजी साब स्वेस्ट करता हूं को डिटेलिन आपको पड़किस नहीं मैं हिंदी में ही बोल दूँगा आपको जैसा कि आप जानते हैं गुजिस्ता साथ परवरी को एक दर्दनाख हाद्सा पेशरफ्ट हुआ था जिसके तहत एक शाला कदल शहीद गंग इलाके में दो पंजाब के जो बाशिंदगान है अमरित पाल औ रोहिद मासी उन पे एक टेरर अटैक हुआ था और दोनों जो हैं उसमें फोर्थ हो गए थे वो दे सकंब टू दे इंजुरी इसमें कहने की बात है कि अमरित पाल और रोहिद यहां पे कारपेंटर और वुडबर की काम से वाबास्ता थे और अपने घर से उसी दिन अपने यहां पे जो उनका डेरा था शहीद गंड में उसकी और वापस आ रहे थे तो इसी सिलसले में फाया नमर आट पटा दोजार चौबिस पुलिस टेशन शहीद गंड में दर्ज हुआ जेरे दफा तीन सो दो तीन सो साथ और रेलिवेंट सेक्शन आफ यूए पीए एक्ट मे और इसके बाद ये दोनों जो है श्री नगर पुलिस ने काफी मुस्तेदी से और प्रोफेशनल तरीके से इसमें एक टीम का गठन किया गया फील्ड और टेक्निकल एनालेसिस किया गया जिसमें काफी मेहनत गई और उस दोरान काफी क्लिंचिंग एविडेंस उनके पेशर जिसका नाम है आदिल मंजूर लंगू जो कि जाल डगर स्री नगर का ही रहने वाला है उसका रोल उजागर हुआ और ट्लिंचिंग एविडेंस के आधार पे उसको अरेस्ट किया गया इसमें जो है ये में सस्पेक्ट जो था जो कि में अक्यूस बना बाद में उसने कॉंस पिरेसी करी वास न कंटक्त विडेंस घंडर अक्रोस बकिस्तान रिव इस इंपरेस्ट आपन हिंट पॉंब थार्टा कहें लंगूर आप घ्रल क्रूंट वेठल आपका री नगर्टिंग ये वेपन आपूफंसे द्टिस्ट आपरेस्ट काह करीडू दूर टाइंसे वे र एक SP South की कयादत में एक Special Investigation Team का गठन किया गया है और वो इस Investigation को मुस्तहदी से अंजाम ला रही है और हमें आशा है कि इसमें शीग्र जल से जल इसको केस को चार्शीट करेंगे for the Judicial Determination. इसमें मैं आप लोगों से दो पॉइंट है बोलना चाहूंगा जो बहुत है रिलिवेंट है कि जो इस टरकर मोडूल को यहां पर लगों को रिलिग्राइज करके बढ़ती कराता है फिर इंसिजन करवाता है ऐसे हैंडिनर को पाकिस्तान में हो जब किसी कोना में उसको हम उनके घरवाले खिलाब उनके प्रपर्टी पर जब्च किया जाएगा हाड़ साथ एक्सन लिया जाएगा दूसरी पॉइंट है जिए मैं यहां के अवाम से खासा के पैरेंट से अपील करता हूं और टीचर कम्यूटी से अपील करता हूं कि आपके अगर कोई ऐसे लरके ल होता है घरवाले को पता नहीं चलता है और बात में जा के हैं करता आज के जमाना वी बर बच्श करते हैं हम लोग बंडल को करते आ रहा है इसको भी किये हैं आगे वी इंसर्व बस्त करेंगी और हाट साथ परिंश्मेंट दिया आ जाएगा गर धृट कोड कोड करता हूं इसलिए मैं पेरेंट से फिर अपील करता हूँ एक बात अपने बच्चों पर घ्यान रखें सोसल मीडिया के तुरू क्या करा ने करा है उसको देखें उनका डूटी है और टीचर्स के डूटी ही है देखिए कहीं कभी पुलिस हो डिफेंड मोडल पर काम करते हैं यह सिंगल मोडल के तरके आगया था लेकिन पुलिस अभी बहुत से मोडल पर काम कर रही है है इसी चलते प्रिवेंटिव मेजर हम लोग ले पाते हैं इस इनको रोख पाते हैं और उस मोडल जो काम करें उसको अब बढ़ाने की कुश्क की जा रही है इसे देखे पुलिस की प्रोफिसलिजम उनका जो हार्ड वर्क इसी से डिक्रेट होता है कि की स्टन से जल्दी इसको हम लोग क्रेक कर लिए मैंने आपको पहले भी कहा चुका है कि अगर कहीं पर डिफेंड मोडूल काम करता है तो पुलिस बहुत को रोख पाते हैं बहुत को पकर पाते हैं एक दो स्ट्रीप हो जाता है यह प्रोफेसर हजाड है वही मोडूल वागा इंसिदेंट करने में काम्या हो जाते है इसमें वही हुआ है लेकि फिर भी आप देखिए कि कितना सा इसको जल्दी टाइम पर इसको सॉल्व किया गया है जहां तक प्रिवेस इंस बहुत सरे लीड मिला है यहां भी सेर नहीं कर पाएंगे जब उसको सॉल्व कर लें गए यह आपसे सेर गया जाएगा जहां ताय आपने बोला कि जो सही बात है इस निगर सिटी में एक मोमीन एक लोकल टेश्ट बच गया है और यहां